नमस्कार दोस्तों, Cook with Usha चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक बार फिर आपके लिए लेकर आई हूँ पहाड़ी ट्रेडिशनल रेसिपी। जी हाँ, आज हम बनाएंगे पहाड़ी स्टाइल में kachori, एकदम फुली फुली बनेगी। इसे भटूरू भी कहा जाता है। और बहुत से लोगों की जो kachori है उसकी जो स्टफिंग है वो एक जगह ही चिपक जाती है जब उसे फ्राई करते हैं। ऐसा क्यों होता है, आपकी जो स्टफिंग है अच्छे से क्यों नहीं फैलती है, ये सब टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ मैं शेयर करूंगी। और हाँ, इसे आप फ्राई कर कर भी बना सकते हैं और बिना फ्राई किए भी मैं आपको सिखाने वाली हूँ। तो दोनों मेथड आपको जो भी अच्छे लगेंगे आप फॉलो कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे प्लीज़ इसे आप लाइक कीजिए, हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, kachori बनाने के लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा। मैंने यहाँ पाँच कटोरी गेहूं के आटे की ली है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम खमीर उठाएंगे, तो खमीर उठाने के लिए हमें चाहिए इंस्टेंट ईस्ट। ये देखिए, एक चम्मच डाल लिया। अब आधा चम्मच इसमें और डालेंगे। ग्राम्स के हिसाब से बारह ग्राम ये है और ये इंस्टेंट ईस्ट है, जल्दी इससे खमीर उठ जाता है। अब आपको क्या करना है, अच्छी तरह से ईस्ट को मिक्स करना है और हल्के गुनगुने पानी के साथ आटा बनाना है। अगर आप गर्मियों में बना रहे हैं ना, फिर भी आप थोड़ा-थोड़ा गर्म पानी ही लीजिएगा। तो हल्के गुनगुने पानी से जो हमारा ईस्ट है ना, वो जल्दी एक्टिवेट हो जाता है। बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए, लेकिन आटे को अच्छी तरह से गूंदिएगा। थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा आपको, पाँच छः मिनट तो लगेंगे ही, और थोड़ा सा जोर भी लगाना पड़ेगा। तो देखिए, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और अच्छी तरह से आटा गूंदना है, तभी आपकी जो kachori है, आपके जो भटूरू है वो अच्छे बनेंगे। आटे का अच्छा गूंदना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखिए, आटा जो है वो हार्ड नहीं होना चाहिए, देख सकते हैं आप, थोड़ा ढीला आटा ही आपको बनाना है। तो ये देखिए, एकदम सॉफ्ट आटा है हमारा। आटा हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसे हम थोड़ी देर ढक कर रखेंगे, लेकिन हाथों में थोड़ा सा तेल लगाकर ऊपर तेल लगा लीजिए, जिससे कि इसमें पपड़ी ना पड़े। और देखिए, इसको थपथपाने से पता चलता है कि आटा जो है बहुत ही हल्का तैयार हुआ है। ढक कर रख लीजिए, इससे जो एयर है, जो हवा है, वो क्रॉस नहीं होनी चाहिए। अब आधे घंटे के लिए इसे हम यूं ही रख देंगे साइड में। अब ये देखिए, स्टफिंग के लिए मैंने ली है चने की दाल, और चने की दाल को पूरी रात भिगोने के लिए रख दिया था। ये देखिए, अच्छे से फूल गई है। और मैंने यहाँ आधा किलो चने की दाल ली है।
अब आपको क्या करना है कि इसका जो पानी है पूरा निकाल लेना है। ये देखिए छलनी में पानी इसमें बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। आप चाहें तो देखिए इस तरह से किचन टॉवल पे इसको थोड़ी देर रख सकते हैं, तो पानी बिल्कुल भी इसमें मत छोड़िएगा, तभी हमारी स्टफिंग अच्छी बनेगी और जो kachori है वो भी बढ़िया फूली फूली बनेगी। ये देखिए एकदम सॉफ्ट दाल है। तो ऐसा भी नहीं है कि आपने रात को इसको भिगोने के लिए रखा और फिर अगले दिन आराम से इसको ग्राइंड कर रहे हैं, नहीं, अगले दिन सुबह ही इसे हम ग्राइंड कर रहे हैं। ज़्यादा देर इसे हम पानी में रखेंगे ना तो भी टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो बस अब इसे ग्राइंड कर लीजिए और पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, प्लीज़ इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इसमें डाल लीजिए हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ चार पांच हरी मिर्च ली है। थोड़ा सा डाल लेंगे अदरक और लहसुन। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर लीजिए और खाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। बस ग्राइंड कर लेंगे। एकदम सूखी सूखी हमारी स्टफिंग तैयार हुई है, देख सकते हैं आप। अब इसी तरह से आप सारी जो दाल है वो ग्राइंड कर लीजिए। अब हमें इसमें मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, जो मिर्च मसाले हमने एक बार डाल लिए ना बस वही है। उसके बाद देखिए इसे मिक्स करेंगे और ये देखिए थोड़ी दरदरी ही दाल हमारी रहती है, तो थोड़ा सा इसे फैला कर रख लेंगे जिससे कि अगर मॉइस्चर होगा वो भी थोड़ा सूख जाएगा। अब मसाले तैयार करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का, जितना धनिया उतना ही साबुत जीरा, यानी कि एक बड़ा चम्मच, दो तीन लौंग मैंने डाल दिए। और अब इसको हम रोस्ट करेंगे, लेकिन थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ बड़ी इलायची, आधी से भी आधी हमारी बड़ी इलायची है, ज़्यादा नहीं डालनी है, नहीं तो फ्लेवर फिर इलायची का ही आएगा। ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो गया ना, बस हमारा जो मसाला है अच्छे से भून गया है। अब इसे आप ग्राइंड कर लीजिए। तो मैं कुंडी डंडे में ही इसे इस तरह से पीस रही हूँ, अच्छे से पीस जाता है क्योंकि गर्म है और फ्लेवर भी अच्छा आता है। मेरी दादी और मम्मी इसी तरह से बनाते थे। अब देखिए मैंने यहाँ सरसों का तेल जो है गर्म होने के लिए रख दिया है, क्योंकि ये कच्ची घानी का है ना, तो इसलिए इसको ज़्यादा हमें गर्म करना पड़ता है। जितनी देर में तेल गर्म होगा हम मसाले डाल लेंगे स्टफिंग में। तो देखिए जो मसाला हमने भून कर ग्राइंड किया था उसको हम डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों इसको बहुत ज़्यादा दाल को फेंटना नहीं होता है, जैसे हम भल्ले के लिए करते हैं ना, बहुत ज़्यादा फेंटना पड़ता है, नहीं वैसा नहीं फेंटना है। ये देखिए बहुत बढ़िया से हमारी जो स्टफिंग है तैयार हुई है। अब थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हल्दी का पाउडर। ये कई जगह डाला जाता है, कई जगह नहीं डाला जाता, टोटली आपके ऊपर है। अब देखिए हल्के हाथों से इसको मिक्स करना है, देख सकते हैं आप कितने हल्के हाथों से मैं मिक्स कर रही हूँ। लास्ट में डालना है नमक। नमक पहले डाल देंगे तो ढीली हो जाएगी आपकी स्टफिंग, तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, थोड़ा सा डाल लीजिए, फिर टेस्ट करके देख लीजिए, कम लगता है तो और डाल लीजिए। मैंने एक चम्मच डाला है। अब ये देखिए आधे घंटे के बाद आटा जो है तैयार है, साइज़ में भी ये डबल हो गया है। ये देखिए बहुत फ्लफी सा आटा बना है। अब देखिए थोड़ा सा ये लूज़ होता है ना, तो आप हल्का सा हाथों में सूखा आटा लगाइए और इसकी लोई तैयार कर लीजिए। इसकी जो लोइयाँ हैं ना बड़ी बड़ी ही बनती है, ये देखिए बहुत आसानी से बन जाता है, बेलन से भी बेलने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए अब आपको क्या करना है कि थोड़ा सा हथेली को टेढ़ा करना है और इसमें स्टफिंग भरनी है। ज़्यादा स्टफिंग भरेंगे तो ज़्यादा टेस्ट होगा, आप चाहें तो कम भी भर सकते हैं, लेकिन हम तो ज़्यादा ही भरते हैं। ये बिल्कुल भी नहीं फटेगी, बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर को नहीं आएगी। आप वीडियो को आराम से देखिए। ये देखिए नीचे से एक हाथ का सहारा लगा लीजिए और दूसरे हाथ से इस तरह से गोल गोल कर लीजिए। अब इसको इस तरह से थोड़ा सा दबा देना है और सूखा आटा भी लगा लेना है। सूखा आटा लगाने के बाद अब इसको आप हाथों से इस तरह से देखिए कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। अगर आपको इस तरह से नहीं आता तो आसान मेथड भी आगे मैं आपको दिखाती हूँ। फिलहाल हम तो ऐसे ही बनाते हैं, झटपट से ये बन जाती है। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं टूटी है। सारी रोटियां आपको इसी तरह से बनाकर रख लेनी है, नहीं तो आटा खराब हो जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपकी जो स्टफिंग है वो अच्छे से फैलती क्यों नहीं है कचौड़ी में। तो इसके दो कारण हो सकते हैं। एक कारण तो यही है कि आपकी जो स्टफिंग है वो ढीली होती है, तो जितनी सूखी स्टफिंग होगी उतनी ही वो फिर कचौड़ी में फैलेगी, ठीक। और दूसरी बात ये कि जब आप कचौड़ी को बेलते हैं या हाथों से दबाते हैं ना, तो पहले थोड़ा सा इसको अच्छे से सेंटर से बाहर की तरफ को फैलाना है स्टफिंग को, ठीक है। अगर आप एक जगह ही उसको दबा देंगे स्टफिंग, फिर फैल नहीं पाएगी। दोस्तों मेरे चैनल पर और भी बहुत सी हिमाचली रेसिपी है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, लिंक मिल जाएगा। कमेंट बॉक्स में भी मैं लिंक दे रही हूँ और सारी सामग्री जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी हुई होती है इंग्लिश और हिंदी में, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक किया कीजिए। अब आपको आसान तरीका बता देती हूँ। ये देखिए इसी तरह से आप स्टफिंग भरिए, थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल कीजिए और हाथों से अंदर से बाहर की ओर दबाना है। ये देखिए बढ़िया सा बन गया ना, फटाफट से तैयार हो जाता है और मिनटों में हमारी जो भटूरे हैं, हमारी जो कचौड़ी है वो तैयार हो जाती है। सारी कचौड़ियाँ ऐसे ही बना लीजिए, थोड़ा ढक कर रखिएगा, ठीक है। अब आटा चेक कर लेंगे तो पहले एक छोटी लोई आप ले लीजिए, उसको डाल लीजिए। इससे क्या होगा, टेम्परेचर भी पता चल जाएगा तेल का और तेल थोड़ा पुराना भी हो जाएगा। फिर आपकी जो कचौड़ी है, आपके जो भटूरू हैं बहुत ही बढ़िया से फ्राई होंगे। बिना फ्राई किए भी इसे हम बनाएंगे आगे। तो ये देखिए एकदम धुआं उठना चाहिए क्योंकि सरसों का तेल है। अब आप चाहे थोड़ी सी फ्लेम लो कर लीजिए, एक एक कचौड़ी उठाइए और हाई फ्लेम पर फ्राई कर लीजिए। ये देखिए अगर आपको लगे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है तो थोड़ा सा मीडियम भी कर सकते हैं, लेकिन हाई फ्लेम पर ही इन्हें फ्राई किया जाता है, अच्छे से फूल जाती है। ये देखिए बहुत बढ़िया से फूली है, एकदम भटूरे के जैसी। और हाँ, आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए।
मेरी वीडियो आप दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए कितनी बढ़िया फुली फुली kachori हमारी बनी है। अब तवे पर बनाकर दिखा देती हूँ, क्योंकि हमारे जो दादी थे वो इसी तरह से तवे पर बनाकर रखते थे। और इन कचौड़ियों को आप दो तीन दिन तक भी खा सकते हैं, ख़राब नहीं होती। तवे पर आपको मीडियम फ्लेम रखनी है, चाहे थोड़ी लो फ्लेम भी करनी पड़े तो कीजिएगा। थोड़ा सा इस तरह से सेक लेंगे। चूल्हे में इसी तरह से सेकी जाती थी, लेकिन अब चूल्हा तो हमारे पास नहीं है, इसलिए ऐसे ही सिखा रही हूँ। अब हाई फ्लेम पर इसको आपको इस तरह से फुलाना है। हाई फ्लेम होगी ना तभी फूल पाएगा अच्छे से। तो देखिए कितने बढ़िया से फूल गया है। ये मैंने अपने लिए बनाया है, आप चाहें तो इसके ऊपर घी भी लगा सकते हैं। बच्चों को फ्राई करके दीजिए, हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया है, जल्दी डाइजेस्ट भी हो जाते हैं। तो इसे आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। अब मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये लीजिए, थोड़ा सा गर्म है, हाथों में लग रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं स्टफिंग जो है बराबर फैली हुई है। बहुत ही टेस्टी kachori हमारी बनी है। इसे आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे लाइक करने में कंजूसी नहीं करनी है। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।
तो दोस्तों, आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और हाँ, मेरे चैनल पर और भी बहुत सी पहाड़ी रेसिपीज़ हैं, अगर आपने नहीं देखी है और आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स को चेक कीजिए, लिंक मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है। तो बस रेसिपी को ट्राई कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी वाले बटन को ज़रूर से प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरा जो आने वाला वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।